मेरे गार्डी फ्रेंस को वैगी इस हूंपचेंगार्डन में बहुत बहुत खुशामदेद मेरे गार्डी फ्रेंस आज की मेरी वीडियो एक्सिया विंटर फ्रावरिंग बलप्स की सप्राउट के हवाले से है आज से 20-20 दिन पहले मैंने अपने गार्डी फ्रेंस के लिए एक्सिया विंटर फ्रावरिंग बलप्स को कैसे लगाते हैं उसके हवाले से हर तरह से टेपस और इंफरमेशन शेयर की थी जिसमें खास तोर पर विंटर फ्लावरिंग बिलप्स की गार्डन स्वाइल के हवाले से थी और आज मेरे गार्डन फ्लावरिंग बिलप्स की सप्राउट को निकल तकरीबन 20-22 दिन हो गए है और आपको यहां से अगर मैं यह कैमरा क्लोज करूँ तो यह आपको यह सप्राउट यहां यह नजर आ रही होगी और यह 12 इंच कर यह कंटेनर था जिसमें मैंने यह यह एक्जिय के जो यह दो बलप्स लगाए थे और आपको यह कॉर्णल में था थामनेल भी नजर आ रहा होगा मेरे पिछली वीडियो का बिने गार्णि फ्रेंस एक्जिय के जो विटर फ्लावरिंग बलप्स हैं इसके जो लीव्स होते हैं अगर मैं यह बुक पर ले गया हूं दुबारा यह लिखाव है ग्रासी लीव्स यानि इसके जो पते होंगे वो घास नमा होंगे और यह फैलने वाला पौदा है इसलिए आप यह देखें इसमें डिफरिंट जो है सप्रॉट्स हैं यहां से आपको नजर आ रही हैं यह भी सप्रॉट्स नजर आ रही हैं यह से ज्यादा स नजर आ रही है इसमें यह पी सब प्रॉट्स निकर रही है तो यह घास नमा यह फैलेगा यह पाओदा और इसमें थो स्टेम्प्स निकलेंगी दव्यार में इससे यहाना यह गास नवाल जब पहलेगा तो लंबी लंब इसी स्टैंप्स निकलेंगी और तक्रीबन तीन चार फूट के ऊपर आके इसमें यह जो कॉन लेली फ्लावर्स हैं अब यहां लिखावा है सिस्टी सेंटीमिटर टॉल यानि यानि चार फूट समय लें आप चार पलिगर फूटों टो इसमें सिस्टेंगेंगे हैं बीजबर sung creature का और वinden का ला प्रिकार रेंख हो स्विभराज को मैं बसदा थाड़नांब करूंगा पहली बात है आप हमारे काफी चुल्ड वाज़र है और आज भी काफी चुल्ड वरिदर है अब इस फिलाग क्लॉडी अटमोसफेर है दूब का डूरेशन है बहुत कम होता है तो जितनी सनलाइट आप इसे परवाइट करें और इसमें जब फ्लावर आएंगे तकरीबन मार्च के से शुरू होंगे और एपल के एंड और हो सकता है कि मैं यह जाएं को कि यह वांप क्ल पावर के तोरबे भी यूज होता है तो तो आगे-आगे मौसम आगे चेंज होगा इंशाथ आला यह जैन्वरी का बैंडिंग है मन्त है फैबरे में आके मौसम तुरह सा आगे चेंज होगा थोड़ा सा दूप कर डूरिशन होगा जितनी आप दूप परवाइड कर सकेंग और इसकी जाए इतनी इतनी ही इसकी गिरोफ होगी जितनी सानलाइड आप देश सकेंगे उसके बाद अभी तक मैंने जो पहले तो जो खाग को जो कॉम्बीनेशन है आगे मेरे गार्णिर फ्रेंस में वीडियो देखी उसमसारा मैंने कॉम्बीनेशन बताया वैसमें किस त चुम्ड़र्डर्स वाल का गार्डर्रस वाल का कॉम्बीनेशन गिया था और दूसरी बात है कि अभी तक जो मैंने वीटामिस दिया है मॉर्म जितने भी स्टार्वारिंग मैं अपने फ्लावरिंग जो बलब्स को लगाने वर्कल मैं जो देता हूं मुल्टी विटामिन्स वो कुछ इस तरह के हैं, ये मल्टी विटामिन्स होते हैं, इसमें मुक्तिफ कॉम्बिनेशन है, कॉपर है, फासफॉरस है, नाटोजन है, फुराद है, जिंक है, मैकनेस है, तो ना कि ये मल्टी विटामिन्स ये प्रोवाइड करता है इसको, बलकि साथ ये पी-च लेवल, असल बात चीज होती है, आपका वाटर और स्वाइल का पी-च लेवल, एक्शली स्वाइल और वाटर का ये जो पी-च लेवल है, ये भी इसको मेंटेन करता है, इसमें, और नॉर्मली विंटर फ्लावरिंग बलप्स के लिए जो पी-च है, वो 5.5 से लेकर 6.4 होना की पानी अब देएंगे अफू अउस हवाब से इसकी जो जो सप्राउट है निकलेंगी इपाउट की इच्छी लोगए करने onderway कर ने का मतलब है कि जब आप यह से अब यह तक्रीम बन कोई आप कर दो यह और दो इंशं c यहां तक यह यह सप्राउट तक घृ मैं कायों तो बस यह थोड़ा सा बताने का प्रपसी है तक जुन्होंने अगर बल्ब से लगाए हुए हैं और यह वेट करें सब्सक्राइब करें और जरूर निकलेगी बस यह सब्सक्राइब करें आप इसको फालू करें और अमित करते हैं यह वीडियो पसंद आएगी बाय आसम नवा करें आसम करें से घयंक रहाए हैं और समस्टारव में होड़ा हैं वीत करें।